हाय व्हाट्सअप, मैं हूँ Rimta and welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज मैं एक्सप्लेन करूंगी all of us are dead का episode 5 and 6। So without wasting any time let's get into the series. ली ने इस वायरस को जोनस वायरस का नाम दिया था, जिसके बाद हम देखते हैं कि चियोल ने रूफटॉप पे एसओएस लिख दिया था। ये एक रेस्क्यू सिग्नल होता है ताकि फंसे हुए इंसान को रेस्क्यू करने वाला ढूंढ ले और उसे बचा लिया जाए। अगले दिन ऑन्जो के डैड उस पॉलिटिशियन और उनके आदमियों की बॉडी पर कुछ पैड्स बांध देते हैं ताकि ज़ॉम्बी अगर उन्हें काटे तो उन्हें इन्फेक्शन ना फैले। जिसके बाद सब रूफटॉप पे जाने लगते हैं जब ज़ॉम्बी आ जाते हैं और उन पे हमला करना शुरू कर देते हैं। ये लोग अलमारी से उन्हें रोक रहे थे, तभी फायर डिपार्टमेंट के बाकी लोग आ जाते हैं और वो पॉलिटिशियन, उनके लोग और ऑन्जो के डैड सब रूफटॉप पे चले जाते हैं। ऑन्जो के डैड रेस्क्यू टीम को सिग्नल देते हैं और रेस्क्यू टीम आके उन सबको बचा लेती है और बचे हुए लोगों को वो क्वारंटाइन करने के लिए ले जाते हैं। हम देखते हैं कि गवर्नमेंट ने वहाँ मार्शल लॉ लगा दिया था और वो कहते हैं कि उन्हें लोगों को बचाना होगा। उधर नामरा कहती है कि रेस्क्यू टीम को उन्हें बचाना होता तो वो बचा लेते। तभी वहाँ सुयोग आ जाता है। जब ऑन्जो सुयोग से पूछती है कि चियोंगसन कहाँ है, जिसपे सुयोग कहता है कि उसे नहीं पता और वो ऑन्जो से माफी मांगता है कि वो चियोंगसन को नहीं ला पाया। इसके बाद चियोंगसन को दिखाया जाता है जिसको गुई मारने की कोशिश कर रहा था। गुई चियोंगसन पे चाकू फेंकता है लेकिन वो चाकू चियोंगसन को नहीं लगता, लेकिन फोन चियोंगसन के हाथ से छूट जाता है। चियोंगसन ज़ॉम्बी से बचता हुआ उस फोन को उठा लेता है और लाइब्रेरी में चला जाता है और वहाँ भी कई सारे ज़ॉम्बीज होते हैं जो चियोंगसन का पीछा करते हैं। चियोंगसन का पीछा करते हुए गुई भी वहाँ पहुँच जाता है और ज़ॉम्बीज चियोंगसन को काटने की कोशिश करते हैं, लेकिन चियोंगसन बचता हुआ बुक शेल्फ के ऊपर चढ़ जाता है। तभी हम देखते हैं कि एक ज़ॉम्बी उसे काटने की कोशिश करता है और उसे देखकर बाकी ज़ॉम्बी भी उसकी तरफ आ जाते हैं, लेकिन चियोंगसन अलमीरा पे चढ़ के बच जाता है और अब गुई भी बुक शेल्फ पे चढ़ जाता है और वो चियोंगसन को पकड़ने की कोशिश करता है, जिसके बाद वो चियोंगसन को पकड़ लेता है और गुई और चियोंगसन के बीच लड़ाई हो जाती है, जिसमें गुई चोंगसन से वो फोन छीनने की कोशिश करता है, जिसकी वजह से चोंगसन के हाथ से वो फोन छूटने वाला था, लेकिन चोंगसन उसे किसी तरह वापस पकड़ लेता है और उस फोन को गुई की आंख पे मार देता है, जिससे गुई की आंख फूट जाती है और चोंगसन उसे नीचे गिरा देता है और वहाँ खड़े सारे ज़ॉम्बी गुई को काटने लगते हैं, पर गुई पे कोई भी असर नहीं होता और हम देखते हैं कि कोई ज़ॉम्बी नहीं बनता। जिसके बाद हम देखते हैं कि चोंगसन उस ज़ॉम्बी से बचते हुए लाइब्रेरी से बाहर निकल जाता है और लाइब्रेरी का दरवाजा बंद कर देता है। स्कूल में चोंगसन को बहुत सारे ज़ॉम्बीज मिलते हैं, लेकिन चोंगसन उन सबसे बचता हुआ एक डक्ट में घुस जाता है और डक्ट में ऊपर चढ़ जाता है और ऊपर चढ़ के वो इमरजेंसी कॉल करने की कोशिश करता है, लेकिन वहाँ सिग्नल नहीं आ रहे थे और फोन की बैटरी भी डेड होने लगी थी। इधर हम देखते हैं कि सुयोग ऑन्जो से कहता है कि चॉन्सन ठीक होगा, जिसपे ऑन्जो कहती है कि उन्हें चॉन्सन को ढूंढना होगा। ऑन्जो योंग से वो ड्रोन मंगवाती है जो उसने बनाया था, ताकि वो लोग उसके जरिए चोंगसन को ढूंढ सकें और बाहर से मदद मांग सकें। जब योंग बताता है कि वो ड्रोन साइंस लैब में है, उसके लिए उन्हें साइंस लैब जाना होगा, जिसपे ऑनजो कहती है कि वो साइंस लैब जाएगी। योंग कहता है कि उसे पता है कि पार्ट्स कहाँ हैं, इसीलिए वो भी ऑनजो के साथ जाएगा और सुयोग भी ऑनजो के साथ जाने के लिए कहता है, पर ऑनजो से मना कर देती है और ऑनजो और योंग एक्सटिंग्विशर की पट्टी से साइंस लैब में जाते हैं, जिसके बाद जे इन और उस पुलिस ऑफिसर को दिखाया जाता है। वो ज़ॉम्बी से छुप रहे थे, तभी उन्हें सामने एक कार दिखती है। जे इन कहता है कि उस कार की मदद से वो ह्योसन हाई स्कूल जा सकते हैं, पर जे इन के साथ वाला ऑफिसर कहता है कि उन्हें अपनी जान बचानी चाहिए, पर जे इन उस कार की तरफ भागता है और उसके पीछे वो पुलिस वाला भी भागता है। ये दोनों उस कार तक पहुंचते हैं, लेकिन वो कार स्टार्ट नहीं होती, इसीलिए वो दोनों उस कार से निकल के भागते हुए चोंगसन की मॉम के रेस्टोरेंट में पहुंच जाते हैं और दरवाजा बंद कर देते हैं। वहाँ उन्हें बंधी हुई हीसू दिखती है और वहीं पे उन्हें हीसू का बच्चा भी मिलता है। हारी, मी, चैन और सियोंग हारी के भाई को ढूंढने लगते हैं, जिसे ढूंढते हुए वो लोग एक रूम में चले जाते हैं, जहाँ वो कंप्यूटर की मदद से मदद मांगने की कोशिश करते हैं, पर गवर्नमेंट ने सारे कम्युनिकेशन बंद कर दिए थे, इसलिए इन लोगों का बाहरी दुनिया से कनेक्शन टूट जाता है। हारी और मी कहते हैं कि उन्हें बाहर जाना होगा, लेकिन बाहर जाने से पहले हारी को और तीर लाने होंगे और इसके लिए हारी और चैन बाहर जाते हैं। चियोंगसन को ओंजो और गियोंग की याद आती है और वो रोने लगता है और कुछ पल बाद वो डक्ट के दूसरी तरफ से निकल आता है। चोंगसन के निकलते ही ज़ॉम्बी उस पर हमला करने लगते हैं और चोंगसन म्यूजिक रूम में चला जाता है, जहां चोंगसन को एक ज़ॉम्बी मिलती है जो टेबल के नीचे दबी हुई थी। उधर ओंजो और योंग वो ड्रोन लाते हैं और उस पर एक मैसेज लिख देते हैं ताकि अगर वो किसी को मिले तो वो लोग उनकी मदद करने के लिए यहाँ आ सकें। इसके बाद ये लोग ड्रोन उड़ाते हैं और स्कूल का हाल देखते हैं, जहाँ बहुत सारे ज़ॉम्बीज घूम रहे थे। तभी उन्हें चोंगसन दिखता है, जिसके बाद वो लोग बाहर के हालात को देखते हैं, जहाँ उन्हें शहर में भी ज़ॉम्बीज दिखते हैं। तभी वहाँ उन्हें एक ब्लैक कार दिखती है और उसे देखकर एक लड़की रोने लगती है जिसका नाम कंग था। वो रोते हुए बताती है कि वो कार उसके डैड की थी। ऑनजो कहती है कि हो सकता है कि उसके डैड जिंदा हो। तभी उन्हें उस गाड़ी में कंग के मॉम डैड ज़ॉम्बीज बने हुए दिखते हैं, जिसे देख के कंग टूट जाती है और अपनी जान देने की कोशिश करती है, पर डेसू और बाकी लोग उसे बचा लेते हैं। जिसके बाद गुई को दिखाया जाता है, जो देखता है कि उसे ज़ॉम्बीज ने काटा था, पर वो ज़ॉम्बी नहीं बना और बाकी ज़ॉम्बीज ने उसे छोड़ दिया था। वो उस पर हमला नहीं कर रहे थे। इससे गुई समझ जाता है कि ज़ॉम्बी से उसे कोई खतरा नहीं है और वो चोंगसन को ढूंढने लगता है। और इधर हम देखते हैं कि यूनजी भी चेंज हो चुकी थी, उसे अब किसी का डर नहीं लगता और वो भी बदला लेना चाहती थी। नामरा बताती है कि वो लोग वहाँ से बाहर निकल सकते हैं, जिसके लिए उन्हें ब्रॉडकास्टिंग रूम का यूज़ करना होगा और सारे ज़ॉम्बीज को कैंटीन में लाना होगा। वो लोग डिसाइड करते हैं कि वो लोग म्यूजिक रूम तक पहुंच जाएंगे। वो लोग वहां रखी पुरानी सीडी से म्यूजिक बजाते हैं, जिससे सारे ज़ॉम्बीज कैंटीन की तरफ चले जाते हैं और ये लोग ब्रॉडकास्टिंग रूम से चियोंगसन को वहीं रुकने के लिए कहते हैं और बताते हैं कि वो लोग वहां आ रहे हैं और ये गुई सुन लेता है, लेकिन म्यूजिक का गुई पे कोई असर नहीं होता क्योंकि वो पूरी तरह ज़ॉम्बी नहीं बना था। अनाउंसमेंट से गुई को ये पता चल गया था कि चोंगसन म्यूजिक रूम में है। सुयोक और बाकी लोग वहाँ से जाने लगते हैं। तभी योंग की बोतल नीचे गिर जाती है, जिससे वहाँ खड़े उनके कोच जो ज़ॉम्बी बन चुके थे वो उन लोगों पे हमला कर देते हैं, जिसके बाद सुयोक और बाकी लोग वहाँ से भागने लगते हैं। हम देखते हैं कि सुयोक उन्हें रोकने की कोशिश करता है, पर तभी वहाँ गुई आ जाता है और उस कोच को मार देता है। गुई कहता है कि पहले वो कमजोर था पर अब वो कमजोर नहीं है और वो चोंगसन को मार डालेगा। जिसके बाद हम देखते हैं कि गुई सुयोग को मारने लगता है। तभी नामरा आके सुयोग को बचाने लगती है और गुई नामरा को काट लेता है, जिसके बाद सुयोग गुई को नीचे फेंक देता है। फिर दिखाया जाता है कि हारी, मीचन और सियोंग वहाँ से भागने की कोशिश करते हैं, पर ज़ॉम्बी उन पर हमला कर देते हैं और वो लोग वापस स्कूल में चले जाते हैं। सियोंग के पैर पे चोट लगती है और उसे ज़ॉम्बी ने चाकू मारा था। उधर हम देखते हैं कि ये लोग म्यूजिक रूम पहुंच गए थे, जहां इन्हें पता चलता है कि गुई ने नामरा को काटा है। चियोंगसन कहता है कि क्योंकि गुई ने नामरा को काटा है इसीलिए नामरा भी ज़ॉम्बी बन जाएगी, क्योंकि गुई भी ज़ॉम्बी है और उसने ज़ॉम्बीज को गुई को काटते हुए देखा था। जिस पे सुयोग कहता है कि वो गुई से लड़ा था और वो ज़ॉम्बी नहीं बना है। सुयोग कहता है कि नामरा ज़ॉम्बी नहीं है और इसीलिए वो नामरा का साथ देता है। हम देखते हैं कि नामरा भी ज़ॉम्बी बनने लगी थी और वो सुयोग को काटने की कोशिश करती है और चियोंगसन ये देख लेता है और सुयोग को बचा लेता है। वो लोग नामरा को देखते हैं पर नामरा एकदम ठीक होती है और उसने सुयोग को काटा नहीं था। वो बताती है कि उसका मन किया कि वो सुयोग को काटे। चियोंगसन सुयोग से माफी मांगता है कि उसने नामरा को ज़ॉम्बी समझा, जबकि नामरा ने सुयोग को काटा नहीं था। तभी कंग कहती है कि वो नामरा के साथ नहीं रहेगी और उसे लग रहा था कि अब नामरा भी ज़ॉम्बी बन जाएगी। हम देखते हैं कि नामरा उस रूम से जाने लगती है पर सुयोग नामरा को रोक लेता है और उसका हाथ अपने हाथ के साथ बांध देता है। चियोंगसन और बाकी लोग ग्योंगसू के बारे में बात कर रहे होते हैं कि नायोन की वजह से वो ज़ॉम्बी बन गया और हम देखते हैं कि नायोन म्यूजिक रूम के अंदर वाले रूम में छुपी हुई थी और वो ये सब कुछ सुन रही थी, जिसके बाद वो डोर लॉक कर देती है। नेक्स्ट सीन में जेन को दिखाया जाता है जो अपने साथी और उस बच्चे के साथ चोंगसन की डैड की बाइक से वहां से भागने की कोशिश करता है, पर उसे वहां एक बच्ची दिखती है जो मदद के लिए पुकार रही थी, जिसके पीछे ज़ॉम्बी पड़े हुए थे और जेन उस बच्ची को उठा लेता है और ये लोग वापस रेस्टोरेंट में चले जाते हैं। जेन उस बच्ची से उसके मॉम डैड के बारे में पूछता है ताकि वो उस बच्ची को उसके मॉम डैड तक पहुंचा सके। तभी वो बच्ची एक ज़ॉम्बी की तरफ इशारा करती है और कहती है कि वही उसकी मॉम है। दरअसल उस बच्ची की मॉम भी ज़ॉम्बी बन चुकी थी। इधर हम देखते हैं कि इन सब लोग को भूख लगी थी और खाने का सामान अंदर के रूम में रखा हुआ था, जहां नायोन ने अपने आप को बंद करके रखा था। नायोन को ये सब सुन के बुरा लग रहा था कि चोंगसन और बाकी के लोग भूखे हैं। तब चेयोंगसन बताता है कि उनके स्कूल प्रोग्राम के लिए स्कूल ने रिफ्रेशमेंट मंगवाए थे और चेयोंगसन की मॉम के रेस्टोरेंट से भी चिकन मंगवाए गए थे। अब डेसू उसी रूम की तरफ जाता है जहां नायोन बंद थी और कहता है कि हो सकता है कि उन्होंने वो रिफ्रेशमेंट्स यहाँ रखे हों। डेसू उस रूम का दरवाजा तोड़ने की कोशिश करता है लेकिन वो दरवाजा नहीं टूटता। अब इन लोगों को वहाँ एक हैंडी कैम मिलता है और उस हैंडी कैम की मदद से ये सब अपने मॉम डैड के लिए एक मैसेज रिकॉर्ड करते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें ओंजो के डैड दिखाए जाते हैं। वो और उनका साथी जिसे रेस्क्यू टीम ने बचाया था वो रेस्क्यू टीम के लोगों को मार के बेहोश कर देते हैं और उनके कपड़े पहन के बाहर आ जाते हैं ताकि वो दोनों वहाँ से बाहर निकल सकें, क्योंकि उन्हें ओंजो को बचाना था। ओंजो के डैड अपने साथी को वहीं छोड़ के बाहर चले जाते हैं क्योंकि वो अपने साथी को खतरे में नहीं डालना चाहते थे। और तभी रेस्क्यू टीम को पता चल जाता है कि ओंजो के डैड उनकी टीम में नहीं है और रेस्क्यूअर्स ओंजो के डैड पर गोलियां चलाने लगते हैं। ओंजो के डैड भागते हुए नदी में गिर जाते हैं। वो वायरस जिसे लोग ज़ॉम्बीज बन रहे थे वो लोगों की बॉडी में अलग तरीके से रिएक्ट करता है। दरअसल वायरस ने उन लोगों के दिमाग को पढ़ लिया है जिससे वो लोग एक अलग तरीके के इंसान बन जाएंगे और इसीलिए गुई और यूंजी ज़ॉम्बीज के काटने के बाद भी ज़ॉम्बीज नहीं बने थे क्योंकि वायरस ने उनके दिमाग को पढ़ लिया था और वो वायरस उनके दिमाग को कंट्रोल कर रहा था। और बस ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। मैं मिलूंगी आपसे अगले video में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। स्टे सेफ एंड Borahae.